अकसर शोर और विकर्षणों से भरी दुनिया में एक ऐसा दिन होता है जो हमें रुखने, प्रतिबिम्मित करने और ज्ञान की रोश्णी का जश्न मनाने के लिए कहता है। बुद्ध का जन्म दिन, जिसे वैसाक या बुद्ध पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है। एतिहासिक बुद्ध सिधार्थ गौतम के असाधारन जीवन का सम्मान करता है। यह भक्ती, उदारता, चिंतन और उत्सव का दिन है। राजगराने में जन्मे राजकुमार सिधार्थ ने मानविय पीडा का सामना करने के बाद अपने विशेशाधिकार प्राप्त जीवन का त्याग कर दिया। सत्य की उनकी खोज ने उन्हें बुद्ध जागरित व्यक्ती बनने के लिए प्रेरित किया। बुद्ध का इतरह से मनाया जाता है। पूरे दक्षण और दक्षण पूर्व एशिया में यह जीवन्त परेडों और मंदिर समारों से भरा एक भव्यत योहार है। पूर्वी एशिया में यह ध्यान और चिंतन के लिए एक अधिक व्यक्तिगत अफसर है। कमल पवित्रता और आत्मज्यान का प्रतीक है। धर्म चक्र बुद्ध की शिक्षाओं का प्रतिनिधित्व करता है। और बोधी व्रिक्ष उनकी गहन जागरती की याद दिलाता है। बुद्ध का जन्दिन उनके द्वारा सिखाए गए मूल्यों, करुणा, दयालुता और सावधानी को अपनाने का समय है। यह एक अनुस्मारक है कि हम सभी में आंतरिक शांती और ज्यान की क्षमता है। तो आएए दयालुता, उदारता और सावधानी का अभ्यास करके इस विशेश दिन को मनाएं। आएए बुद्ध की तरह शांती और करुणा का संदेश फैलाएं। बुद्ध का जन्म दिन मुबारक हो। हम सभी के भीतर ज्यान की रोशनी जग्मगाती रहे। बुद्ध का जन्म दिन प्रकाश और ज्यान का उत्सव है। विडियो देखने के लिए धन्यवाद।